नमस्कार साथियों सी बीबिकल आईटीए गुरु में आप सभी का स्वागत है आपका विश्वासीने चैनल एक बार फिर से न्यू अपडेट के साथ दोस्तों हाजिर है आपको बता दे कि जो लोग 2024 में आईटीए में अडमिंसन लेना चाहते हैं उनके लिए एक अच्छी खबर है आप चाहे जिस राज को सभी राज्यों के लिए एक महतपूर सूचना है आपको ये भी बता देंगे कि आपके राज में कब तक जो है आईटीए को फार्म आ जाएंगे चले शुरुआत करते हैं और समझते हैं कि आईटीए को फार्म कब आता है सबसे पहले दोस् पंदरा दिन के बाद जो है आईटीए को फार्म आता है ठीक है कहीं कहीं लेट भी हो सकता है 20 से 25 दिन भी हो सकता है तो ये मान के चले कि जब तक आपका बोर्ड का रिजल्ट नहीं आएका आपके स्टेट का तब तक आईटीए को फार्म नहीं आता है और बता दें आपको कि जिसे UP board का result आ चुका है, MP board का, हिमाचल परदेश का, उत्राखन का, हरियाना का, बिहार का, यहाँ पे जो है, state board का result जारी हो चुका है, और वहीं बात करें, बिहार में तो admission की परकिरिया जो है, चल रही है, मतलब यह कि interest exam का जो है, त्यारी चल रही है, इसके बाद जो है, interest exam होगा, फिर इसके बाद जो है, मिर्ट बनेगा, फिर ITA में admission होगा, सिर्फ बिहार में interest exam होता है, बाके किसी राजमें, जो है, जो यहाँ पे मैंने राजन नाम लिखा है, यहाँ पे कहीं भी जो है, interest exam नहीं होता है, जो भी आपका 10th का percentage होता है, उसी के धार पे आपका ITA में admission होता है, तो यह तो तो बाद दोस्तों confirm हो चुका है, कि यहाँ पे जो भी आपका state है, उस state का जो board का result है, उसके आने के बाद ITA का form आएगा, अब देखिए, लगभग इन राज्यों में जो है, ITA का form आचुका है, तुम आपको एक संभावी तेथी बता दे रहा जो राज सरकारी के ITA का नोटिस जारी हो चुका है, और यहाँ पे जो है, एक सिलूल यहाँ पे दिया गया है, कि कब तक आज आएगा तो यहाँ पे आप देख लीजिए, एक नोटिस जारी हो चुका है, यहाँ पे, दिया गया कि प्रकृषिभ प्रारम होने वाली है उससे पहले यह सभी दस्तवेज यहां पर दिया गया जी तो अगर आप जारखं के रहने वाले यह आप जरूर ध्यान अखेंगे अब बात करते हैं किसी अनिराज कीय созд respect करते हैं आप दिल्ली इत चल्त नोट यहां पर आप दे सकते हैं इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन रिगॉर्डिंग आईटे एडमेशन दो हजार चौविस तो यहां पर जो है दिया गया है कि टेंटेट्व जो सेडूल है वह जल्द ही जल्द आपका जारी होने वाला है साथ में दोस्तों यह भी बताया गया है कि जो है अगर आप आप इडमेशन लेना चाते हैं और दिल्ली के रहने वाले हैं तो जो है आप यहां पर पे पोर्टल पर जो है यहां पर अपडेट करते हैं Benny की बिजिट करते रहें यहां पर जल्द ही अपडेट हो जाएगा त बात करते हैं अनराज की वहीं दोस्तों बात करें मध परदेश आईटियाई की तो मध परदेश आईटियाई का जो है अभी सिदियूल यहां पर दे सकते हैं जो है अभी 2,000 यहांपर 23 का ही सो हो रहा है तो यह मान के चले की जो है जो MP ITE का फॉर्म है यह आपके जून के फर्स्ट बीक में आने के संभावना है UP वाले बहुत बेसबरी से इंतियार कर रहे हैं तो आपको बता देए यहाँ पे देखे UP ITE का तो UP ITE के बेव साइट है जो बेव साइट में आपको ओपिन दिखा रहा हूँ यह मान के चले इसी बेव साइट पर आपको फॉर्म देखने को मिलेगा और यहीं से आपको ऑनलाइन करना होगा ठीक है बाकि जैसे आगे आगे प्रोस्स होगा मैं सब कुछ आपको बतात था ठीक है तो यह मान के चले कि माई के लास्ट तक जो है UP ITE का भी फॉर्म आ जाएगा अगर दोस्तों उत्तरक्षंड आईटिय की बात करें तो उत्तरक्षंड आईटिय में भी यही प्रोस्स वही दिखा रहा है 2023 का जब यहां पे 2024 25 आ जाए ठीक है तब समझ जाना की फ पास्ट विक में आज आएगा बात करते हैं दोस्तों हिमाचल परदेश आईटिय का तो हिमाचल परदेश आईटिय का यहां पर देखिए अडमिसन जो है स्टार्ट हो चुका है 2024 का लेकिन अभी यहां पे इलहाल जल्द ही अपना रिजुट जारी किया है तो मान के चली य आएगा जून के फर्स्ट विक तक अगर बात करें हरयानए आई टे इक तो अब हरयानए आई टे का भी नोटिस यहां पर भी जारी नहीं हुआ है जैसे नोटिस जारी होगा आपको बता दिया जाएगा लेकिन आप मनक चले कि मैई के लास्ट तक जो है जून के फर्स्ट बीक में सभी राज्जु का IT का फॉर्म आ जाएगा जैसे आएगा आपको सब कुछ बताएंगे फिलहाल आपके मन में कोई डाउट हो कमेंट करिए जवाब दिया जाएगा या फिर जो है आपके मन में कोई संका संदे हो तो वाटसअप कमेंट कर सकते हैं वाटसअप का जाएगा